colors TV के पॉपुलर सीरियल Thoda Sa Baadal Thoda Sa Pani में हमें धमाकेदार ट्रैक देखने को मिल रहा है। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि हम एपिसोड में देखते हैं कि मिस्टर बासु काजोल के इंतज़ार में परेशान होते हैं और मन ही मन कहते हैं कि ऐसा मैंने कभी किसी के लिए इंतज़ार नहीं किया है। आगे हम देखते हैं कि काजोल आती है राजेश के साथ और मिस्टर बासु काफ़ी घबराए होते हैं कि क्या बात करनी होगी काजोल को और कहते हैं कि काजोल से कि बताए क्या बीमारी है। तभी काजोल कहती है कि हम कोई पेशेंट नहीं है, हम बिजनेस के सिलसिले में बात करने आए हैं। तभी मिस्टर बासु कहते हैं कि मैं इसमें आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। तभी काजोल कहती है कि मेरे वहाँ प्रिंटिंग मशीन है और अगर आपके वहाँ से काम मिल जाता तो अच्छा रहता। इस पर मिस्टर बासु कहते हैं कि हाँ, मैं मदद तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं रेफ़र ज़रूर कर सकता हूँ, मैं अपने हॉस्पिटल के मैनेजर से मिलवा देता हूँ। तभी मिस्टर बासु को कॉल आता है और मिस्टर बासु चिल्लाते हैं क्योंकि उनके पास कॉल उनके पिता के अवार्ड के लिए आया होता है और काजोल और राजेश डर जाते हैं उनका ये रूप देखकर। फिर मिस्टर बासु आकर काजोल और राजेश से कहते हैं कि आप बैठिए। इसी के साथ काजोल है जो थोड़ी देर बाद मिस्टर बासु के पिता के बारे में बात करती है कि वो बहुत अच्छे हैं, काफ़ी बड़े डॉक्टर हैं। और इसी पर मिस्टर अनुराग बासु भड़क जाते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर हम अपने फादर की बात करने नहीं आए हैं और अगर आपका यहाँ पे काम हो गया हो तो आप जा सकते हैं क्योंकि मेरे पास बहुत पेशेंट है और मेरे पास बिल्कुल भी वक्त नहीं है इन सब चीज़ों के लिए। काजोल कहती है ठीक है, वक्त देने के लिए thank you, और ये कहकर चली जाती है। आगे हम देखते हैं कि श्रेया को बुके भेजता है अर्जुन और फिर कॉल करता है और श्रेया कहती है मैंने अपने डैड से बात की है कि आयोन को उनके बिजनेस में शामिल कर ले और जल्द से जल्द मैं कोलकाता शिफ्ट हो जाऊंगी। ये सुनकर अर्जुन परेशान हो जाता है और श्रेया कहती है कि मुझे तुमसे दूर नहीं रहना है और मैं जल्द से जल्द शिफ्ट होऊंगी कोलकाता और मुझे कोई नहीं रोक सकता है। आगे हम देखते हैं कि मिस्टर बासु के मैनेजर आते हैं और तभी मिस्टर बासु कहते हैं अभी इस प्रिंटिंग का सारा काम आनंदा प्रिंटिंग को जानी चाहिए और मेक श्योर कि मेरा नाम सामने ना आए। आगे हम देखते हैं कि मिस्टर सिंघाल का कॉल आता है काजोल को और वो कहते हैं कि अब से प्रिंटिंग का सारा काम आपको हम देंगे। काजोल खुश हो जाती है लेकिन राजेश को पता चल जाता है कि ये काम मिस्टर बासु के कहने पर ही हुआ है। आगे हम देखते हैं नॉयना माँ से कहती है कि बाबा के श्राद्ध का इन्विटेशन अर्जुन के घर भी जा सकता तो अच्छा रहता। और तभी आगे कहती है नॉयना कि अर्जुन बहुत अच्छा है माँ। और फिर नॉयना की माँ कहती है कि अर्जुन के घर कॉल लगाओ और जहाँ वो कॉल करके इनवाइट करती हैं और यहाँ पर अर्जुन के पूरे परिवार को इनवाइट करती हुई नजर आती है नॉयना की माँ। और ये सुनकर नॉयना बेहद खुश हो जाती है और नॉयना की माँ कहती है कि मैं तुम्हारे और अर्जुन की शादी का प्रस्ताव भी रखूंगी उनके सामने। ये काजोल सुन लेती है और काजोल कहती है कि मैं ये शादी कभी नहीं होने दूंगी। वेल, अब ऐसे में देखना यह है कि क्या अर्जुन अपने प्लान में कामयाब हो पाता है, क्या मिस्टर बासु काजोल के दिल में अपनी जगह बना पाते हैं। जानने के लिए देखना भूले Thodasa Baadal Thodasa Pani. टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।